कहते हैं अगर आप आज के समय की नबस पकड़ना चाहते हैं तो आज का साहित्य पढ़ें। लेकिन अच्छा साहित्य चुने कैसे। आपकी इस परेशानी का हल हमारे पास है। इंदुस्तान के बेहतरीन साहित्यकारों की चुनिंदा कहानियों, कविताओं और लगुकताओं को हर महीने एक धागे में पेरोया जाता है। उस धागे का नाम है हंस पत्रिका, जिसका सपना बुना था खलम के सिपाही मुन्शी प्रेमचन ने। उन्होंने कहानियों की ताकत को पहचाना और साहित्यको माध्यम बना कर पूरे देश की जन्चेतना तयाग की। इस विरासत को 1986 में मशूर लेखक राजिंद्रे आदव ने आगे बढ़ाया। राज भी ये पत्रिका सबसे आधुनिक प्रगतिशील साहित्य आप तक पहुचा रही है। अब हंस ओडियो की दुनिया में उडान भर रही है हंस वानी के रूप में।